नवश्कार हुंकार मीडिय के टीम अभी बागपत में मौजूद है बागपत का ये जिला जाड सवा बागपत जाड भावन के नाम से जाना जाता है और यहाँ जो धरमपाल सिंग चैर्मेन है या इसके और देविंदर दामा अद्यक्स हैं एड़ोकेट गजिंदर सिंग माह सची हुए है यहां मिटिंग चल रही है अभी इसमें कुछ काम भी चल रहा है यहां लोगों से बात करेंगे निर्मान का कारिया चल रहा है और यहां लोगों से बात भी करेंगे कि जाड भावन के अंदर जो काम चल रहा है किनके सोजन्य से चल रहा था यह भी बात करेंग कि जाड भाउन के अंदर हम मुझूद हैं, यहां सब पददिकारी बैटे हैं जाड भाउन के, सबसे पहले अद्यक्स और चैर्मेन साव से बात करेंगे, तो क्या नाम है साब आपका? देविंदर दामा तो आप यहां के अध्यक्स हैं जाड़ भावन के जाड़ भावन के नाम से कहा जाता है जिला जाड़ भावन के नाम से जगह जानी जाती है हमने जो विदान सभा चुनाव भी कवर किया था यह मिटिंगें भी बहुत सारी हुई थी जाड़ भावन में उसमें चर्चा करेंगे तो अभी जो एक कारिये चल रहा है जो विकास कारिये चल रहा है किसके माध्यम से चल रहा है यह सब कमेटी तरफ से है जो जाट बाईयों ने जाट सभी ने चंदा दिया है चंदे के माध्यम से इसका जो नवनी करन कराया जारा है जो बात करते हैं हम लोग के जाटों के अंदर एकता बहुत होती है वो यहां चीज देखने को मिल रही है कि जाट जो भवन है जिला जिला जाट सभा भवन है यहां जो जाट समाज के सब लोग बैठे हुए हैं इनका यही कहना है कि जाट भवन जो ही चलता है जाट जो लोग है कमेटी यह कमेटी का सिरफ कारियान का करने इस देख रहे लेकिन जहाट समाज के लोग हैं चाहिए वो किसान है चाहिए व्यापारी वर्ग सेये जिनोंने चंदा दिया है उनका पैसे एकत्रित हों के उस भी बड़ी बात देखने को हैं मिल रही है यहां से जो सांसद है वो भी जाट समाज से हैं जो विधाय के वो भी जाट समाज से हैं लेकिन जाट समाज जो जाट भावन जो है यह यह परसनल जाटों के पैसे से चलता है यह चीज़ यहां देखने को मिल रही है तो अभी यह काम च इनका हर बरग हर विरादरी चाहिए पोलिटिकल नोन-पोलिटिकल हर आत्मी इनका रिस्पेक्ट करता है इसलिए हमने इनका सबसे उपर सब्मान किया गया तो यहां भी मोटती लगाई हैं और बात करेंगे अंदर भी एक बहुत बड़ी श्चेचू है उस पर आएए एक बार बात करते हैं कि जो देखनों को मिला जाट भावन मैं दिखाऊंगा आपको कितनी बढ़िया तरीके से बनाया गया है और सुन्दरिय करन भी इसका हो रहा है दुबारा से पहले बनाता उस पर भी बात करें जाना रेजिस्टेशन सोसाइटे एक्ट में कराया गया था और पंदरे दिसंबर जैना उनिस सो पिचासी को इसकी जमीन का जैना रेजिस्टे कराई गई थी तब मैं महामंत्री था यहां हमने मैसूस किया था कि हमारा एक जाट मिटिंग करने के लिए एक जगह ऐसी होनी चाहिए जिसमें हम अपनी निजी जगह पर मिटिंग कर सकें उसी के उद्देश से यह जना भवन सुरू किया गया था और आज यह बहुत अच्छी है अप जाट महासाबा जो है जिला महासाबा जाट भवन का आप अध्यक्ष है तो यह जो नवी नवी निकरण जो हो रहा सभी हमारी 51 कमेटी है और यह अलग अलग जगह जाकर चंदा करते हैं इसको कोई एक नीजी आदमी पुणा सकता है लेकिन उससे फेर एक उसकी बावन की विराद्री के गरीमा को ठेज लगती है यह नीजी आदमी का निया किसी का यह हमारे अध्यक्ष लाने के लिए यह आ यह नाम है नगेंदर सिंग्ष आप भी यहां अभी हम चोधी चरण सिंग्ष का इस्टेश्चू है सामने और उनके जो चोधी चरण सिंग्ष पूर प्रधार मंत्री रहे हैं उनके सपनों को सातार करने की आपने ठानी है और जो बात करें जाट बहन की इतनी बड़ी संक् आपको नमन करेंगे और चोधी साब एक वो सक्षित रहे हैं कि जिनके नाम की खुस्बू इस मिटी में महसूस की जाती है जो भी यहां से निकलता है वो चोधी चरण सिंग्ष के विचारों से छूता नहीं रहता और यह हमारा शोबाग है कि उनकी करम मुमी में हम काम कर र करसी कानून कानून को नहीं करो लेगा करए अव fonction डेकार वर最 है कि या जो प्रसा में हमें को करने पाको टैके यहां तो पनस्य देखनों कि मिली है अborgव देक्षि कानून वह फिस ले करके जो कारंटी नहीं बनी है इस पर क्या कहेंगे हमारा जो जाट समाज है अब जिस बावन में हम खड़े हैं यह जाट परांगन जाट मंदिर है इसमें कोई भी पॉलिटिकल बात नहीं करेंगे बहुत बड़ी बात देखने को मिल लिए के जाटों की जो एक ता है वो देखने को य इसमेरी कमेटि के मेंबर यह जाते हैं आपका क्या मामें साव मैं एड़ोकेट गजेंदर सिंग हिवा महसेची जलजाट सबापथ समाज की एक ता को बनाए रखना है हमारी कमेटिने निनलिया इक हम सिजव अपने समाज के लिए ही बलगकी दूसर समाज भी अगर हमें सैय करेंगे हर्तरे से बखुत बड़ी बात देखनें को मिल लिए जो एक तक ही मिसाल का जाता है वो चीज यहां देखने को मिल लिए जाट बावन के अंदर यह सब लोग मोजूद है और भी कही लोग यह उपस्तिता इंसे बात करेंगे आप इस अब होगों से कहां से आप अप से क्यावन लोग की कमैटी हमी निन्य लेते हैं हमी या अपस में जो आप कहां से हैं मैं गाओं का ठासे हूं और यह वाविंक का जिला दक्स नुक्त किया गया है मुझे समाज दवारा तो जाट भावन जो बन रहा है यह जला जाट भावन बन रहा है इसमें आपका भी सहयोग होता होगा इस सहयोग तो पूरे समाज का है इसमें हम तो यहां सिर्फ एक सेवक के रूप में हमें चुना गया है तो हम सेवा कर रहे हैं पूरे समाज के सहयोग से बात यह देखने को बात देखने को मिली के पोलिटिकल बात नहीं है भाई चारे एकता की बात मिसाल जो कहीं जाती है जाटों के इंदर वो देखने को यहां मिल रही है अगली बार फिर बात करेंगे यहां कि मासचीव जी का नंबर लिख्या हुआ है बोड पर अगर रात के 12 बजे एक बजे भी कोई बुज़ूर्ग माइला बच्चा या कोई भी किसी को बस ना मिले ठ्रेंग ना मिले या कोई कोचिंग को बच्झा है को बड़ी बात इन्हों ने कहिए किसी भी आदमे को किसी बेटी को बैन को बच्चे को परिशानी हो तो बावन के दरवाज उसके लिए रात के एक बुजे भी खुले हैं माने मासे जी भी उसको मोसम अनुसार जैसा होगा कपड़ा देंगे खाणा कि लवाएंगे और जहां सबीर उसको जाना चाहेगा उसके जाने के लिए सुविता हो तो यहां जार समाज की जो मिटिंग होती है पोलिटिकल की बात हमने मने करी आपने भी बात मने करी के पोलिटिकल बात नहीं करेंगे बहुत अच्छी बात है कि समाज की बात करेंगे समाज को जोडने की बात करेंगे तो समाज की अने को होती हैं यह बावन हमारा जो है अगर कोई दो जैसे बड़े रूप में मेरी जो होते हैं कुछ लोगों के छोटे प्रोग्राम होते हैं तो छोटे प्रोग्राम के रूप में अगर जो जो सरत दस देना चाहे हजार दो जार रूपे उसके लिए भी यह बावन सेवा के लिए जो एकता देखने को मिली है मैं फिर कहूंगा आपको कि एकता की मिसाल है जाटों की अंदर मैं बार-बार कह रहा हूं कि एकता यो देखने को मिली है और यहां भी फिर किर्शी कानून की जो बात करें थे तो MSP जो है किसानों की बात करेंगे किसानों की बात किसाने किसान नहीं इस पर तोह हम चरसक्य कर सकते हैं कि अब्जासरा को अब कि नाम से जाने जाता है क्योंके मविकला है और जो हमारी डाक इदर गी उधर चलिए तो अगर आमसे कोई पुच्छनों को बहुत बड़ी बात है एजूकेशन आपके गाउं मेरे दोस्त है आपके गाउं से रिली में दिली पुलिस में तैनाथ है उनसे कही बार मेरी बात हुए है मिटिंगे भी होती है कि जाटों के अंदर जो है जो बात करें शिक्सा की उच इस्तर पे शिक्सा है हमारे यहां पर अब एजूकेशन का हब बन चुका है यह पुबलिक इस्कूल है यह है सब लोग उपस्तित हैं सब ने अपने राय रखी अपनी बात बताई किसी भी बच्चे को किसी बेटी को बहन को कोई परिशानी हो तो यहां आकर के जो हमारे महास्चिव हैं बोर्ड के उपर नंबर भी लिखा है यहां कॉंटेक्ट कर सकते हैं उनसे और फैसलिटी ले सकते हैं अगली बार फिर बात करेंगे जब तक बने रही हो देखते रहे हों का 24-7 धन्यवाद अपने शहर की लेटिस्ट खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं